जी जी जी।
हाँ, मैं बहुत तकलीफ में हूँ गुरुजी।
क्या तकलीफ है?
मेरे बच्चों की।
क्या तकलीफ है?
वो परेशान कर रही मेरी बहू।
आपकी बहू आपको परेशान करती है?
हाँ, दोनों को।
दोनों को मतलब आपकी पत्नी को?
मेरी वाइफ को और मेरे को।
तो क्या परेशान करती है?
बस वो बोलती है भाई जगह हमारे नाम पे कर दो, ये हम उनके नाम पे कर दिया मरने के बाद में। वो वो एक ही बेटा है।
तो कितने बेटे हैं आपके? तो एक बेटा और बेटा कहता है कि जगह जमीन जायदाद हमारे नाम कर दो, तो आपने कुछ नाम पे नहीं किया, कुछ दिया नहीं उसको?
हाँ, हम हमने उनके मर, हमारे मरने के बाद में उनके नाम पे कर दिया हूँ।
ठीक है, कितनी जमीन है आपकी?
मेरी उससे माना दो अढ़ाई हज़ार स्क्वायर फुट है जगह है।
हाँ,
दो अढ़ाई हज़ार स्क्वायर फुट।
2000 स्क्वायर फीट आपकी जगह है।
हाँ, खेती नहीं है, कुछ भी नहीं है।
और खेतीबाड़ी भी है आपकी? सिर्फ 2000 स्क्वायर फीट ज़मीन है आपके पास।
हाँ,
और वो बेटा कहता है कि मेरे नाम कर दो, तो बेटे से बोलो कि बेटा ये तो तेरा ही है, तो फिर ऐसा बोलो ना कि तेरे ही तो है, हम कौन लेके जाएंगे साथ में।
मेरे नाम पे कर दो। हाँ, तो वो बोलता है हम हम लोग हमारा जो है ना, हम अल, अलग है, आप अलग है, हमारे कुटुंब में नहीं है, ऐसे नहीं है, वो नहीं है उनकी।
अच्छा, बेटा कहता है कि आप हमारे कुटुंब के नहीं हैं।
हाँ, नहीं, हम माना ये माना हमारे जो बच्चे हैं हम अलग है, आप अलग है, दोनों
अच्छा अच्छा,
हमारा परिवार अलग है बोलते।
तो आपने अपने बेटे को ऐसे संस्कार क्यों दिए कि वो आपको अपने
मैंने बेटे को नहीं दिया, बहू बोल रही ज़्यादा, बेटा संस्कारी है बहुत।
बहू, तो बेटा संस्कारी, तो बहू बोलती है तो बेटा चुपचाप सुनता है, ये कैसा संस्कार है?
तो वो वही ना, वो बोलती है मैं आत्महत्या कर लूँगी, दोनों को निकाल दो नहीं तो।
अच्छा, बहू, बेटा डर जाता, बहू धमकी देती है आत्महत्या कर लूंगी।
ऐसे वो बेचारा डर जाता है वो। हाँ हाँ,
फिर आपने क्या डिसीजन लिया?
मैंने डिसीजन, मैं तो अभी पुणे छोड़ के आ गया हूँ, कोशिश बाबा ने मेरे को संभाल लिया, मैं आत्महत्या करने वाला था बाबा।
हम्म, अच्छा, नहीं आत्महत्या मत करिए, आत्महत्या किसी भी समस्या का समाधान नहीं है।
हाँ। तो मैं उनको बोला भाई आप खुश रहो, मैं जाता हूँ, खाली मैया को संभालो बस, मैं तो उनकी कोशिश बाबा की गौशाला संभालता हूँ।
कोई बात नहीं, आप लोग खुश रहिए, आत्महत्या का विचार बिल्कुल निकाल दीजिए और जहां हैं खुश रहिए।
तो ये बैठी है मैया, वो देखो।
ठीक है, आप लोग कहीं भी आश्रमों में सेवा करके अपना गुजारा कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ, उनको बोलो थोड़ा सुधर जावे बस, कुछ करे मत नहीं, खुश रहे वो लोग।
और धीरे धीरे आप थोड़े दिन ना अपने बच-, बच्चों की खुशी के लिए चलो, बेटा अच्छा है, बेटा को धमकाती है बहू, बहू को ऐसा करना नहीं चाहिए।
हाँ, वही ना।
कभी ऐसा नहीं कहना चाहिए अपने पति से या अपने से बड़ों से कि मैं मर जाऊंगी वरना ये करो। जो स्त्री अपने पति को धर्म संकट में डालती है, जो स्त्री ये कहती है कि या तो अपने माँ बाप को चुन लो या तो हमें चुन लो, अब कोई पत्नी ये कह दे कि या तो अपने माँ बाप को चुन लो या तो हमें चुन लो, तो ये तो पति के लिए धर्म संकट हो गया। वो किसे चुने? यदि माँ बाप को चुनता है तो पत्नी नाराज, और पत्नी को चुनता है तो माँ बाप नाराज। तो पति, जो स्त्री अपने पति को धर्म संकट में डालती है वह नरक की गामी होती है। और वह पत्नी का अर्थ है पारक्षण धातु से पत्नी बनता है। जो पत्नी अपने पति को पतन से बचा ले वह पत्नी पतिव्रता पत्नी मानी जाती है।
अब जो पति अपने माँ बाप की सेवा नहीं करता, मतलब जो पुरुष अपने माँ बाप की सेवा नहीं करता, तो उसकी पत्नी को चाहिए कि वो पति से कहे कि जी आप अपने माँ बाप की सेवा क्यों नहीं करते, करो, वरना आप नरकजामी, नरकगामी बनेंगे, नरक जाएंगे, पाप माँ बाप को सताएंगे रुलाएंगे तो पाप तो लगेगा। इसलिए माँ बाप को नहीं सताना चाहिए, नहीं ठुकराना चाहिए। मैया हैं तो हम मैया की सेवा कर सकते हैं।
ये, ये जशोदा मैया है, मेरे को छोड़ दिया है, लाला को नहीं छोड़ेंगी वो, मेरे को छोड़ दिया उसने।
अच्छा, ये अपने पुत-, पुत्र से मोह है,
हाँ, पुत्र का मोह है, नंद बाबा को छोड़ दिया था जशोदा मैया ने, इसलिए मेरे को छोड़ दिया है।
कोई बात नहीं। आपकी पत्नी कहाँ है?
ये क्या बेटी है?
अच्छा, आप हैं, तो आप तो या अपने बेटे को समझाओ या बहू को समझा के घर परिवार का मैटर ठीक कर लो, या तो आप ये दास अनिरुद्ध आपकी सेवा कर लेगा और वो हैं ही जहाँ बेटा अपना खुश रहे, बेटा बहू अपना। आपका निर्णय है, आपकी सेवा के लिए हम तो तैयार हैं। बेटा बहू को समझा लो, यदि वो समझ जाए तो परिवार बना रहे, आप राजी मर्जी से सब रहो प्रेम से। भगवान, अब तो देखिए भगवान में मन लगाइए। देखो बेटा बहू यदि नालायक है ना, तो वो भी भगवान की कृपा मानना चाहिए कि लायक होते तो हम बेटा बहू के पास होते, उनकी तलवे चाट रहे होते, नालायक थे तो कम से कम हमें वृंदावन तो मिल गया, नालायक थे तो कम से कम भगवान की कथा में, भगवान में तो मन लगाने का अवसर मिल रहा है। इसका ये भी एक पहलू है, नजरिया है, यदि आप चाहें तो ये नजरिए का प्रयोग कर सकते हैं। रावण ने, रावण ने यदि विभीषण को लात ना मारा होता, कई बार ना ठोकर ठाकुर से मिलाती है, रावण ने विभीषण को लात ना मारा होता तो राम जी का दर्शन ना होता विभीषण को।
राधे राधे प्रभु जी।
तो कई बार ठोकर ही ठाकुर तक पहुंचाती है। तो ये समझ लो कि बहू की ठोकर ने आपको ठाकुर तक पहुंचा दिया, एक नजरिया ये है। अच्छा लगे तो आप इस नजरिए को, इस नजरिए पर चिंतन कर सकते हैं।